हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। आज के हमारे इस बिग न्यूज़ में हम Masjid Mubarak Begum की बात करेंगे। तो ये न्यूज़ में था अभी हाल फिलहाल में, क्यों? क्योंकि संडे को बहुत जब तेज़ बारिश हुई तो एक लाइटनिंग स्ट्राइक हुई जिस जो मस्जिद के ऊपर आके गिरी, जिसके कारण जो इसका central dome है वो डैमेज हो गया, राइट। तो न्यूज़ में था इस वजह से। क्यों इंपॉर्टेंट है? It is one of the last great Mughal dome tomb mosques built in India, right. तो इस वजह से ये काफ़ी न्यूज़ में था। तो काफ़ी एक इंटरेस्टिंग कहानी जुड़ी हुई है इस चीज़ के साथ, वो जानते हैं इसके बारे में, right. Masjid Mubarak Begum was built in the year 1822 as the palace and later the dome of a courtesan who went by the name Mubarak Begum, right? Mughal courtesan थी जिनके नाम पे ये मॉस्क है, राइट। संडे को बारिश की वजह से, लाइटनिंग की वजह से it got damaged. Red sandstone का ये मॉस्क था which turned into rubble. अब इंटरेस्टिंग चीज ये है कि it is a live monument. जितने भी लाइव मॉन्यूमेंट्स हैं जैसे कि टेम्पल्स और मॉस्क्स जहाँ पे लोग जाते हैं for religious purposes, for prayers etcetera, वो सब एएसआई की प्रोटेक्शन के अंडर नहीं आते, राइट। तो कहीं भी आपसे मेंस में इसके इस कोई भी कनेक्टेड क्वेश्चन पूछा जाता है तो आप ये पॉइंट मेंशन कर सकते हैं, राइट। अब ये डैमेज हो गया है तो Wakf Board जो है वो इसकी रिपेयर टेकअप करने वाला है, बट एएसआई जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बॉडी है वो लाइव मॉन्यूमेंट्स की मेंटेनेंस और रिपेयर टेकअप नहीं करती। तो maybe this is this is something the ASI should look into, right, कि जितने भी लाइव मॉन्यूमेंट्स हैं अगर वो हिस्टोरिकली इंपॉर्टेंट है, maybe the ASI should start maintaining and conserving them. अब इसकी जो इंटरेस्टिंग कहानी है वो देखते हैं। तो मुबारक बेगम जो है, she was an ambitious influential woman जो British resident of Delhi David Ochterlony, sir David Ochterlony से मैरिड थी, राइट। अब ये हमें पता है British ने हर जगह अपने रेजिडेंट्स बिठाए हुए थे, तो दिल्ली में भी उन्होंने रेजिडेंट बिठाया था। दिल्ली में रेजिडेंट सर डेविड ऑक्टरलोनी। अब सर डेविड ऑक्टरलोनी जो British रेजिडेंट थे उनकी वाइफ थी। अब वाइफ कह लो, पार्टनर कह लो, कुछ भी कह लो, डेविड ऑक्टरलोनी की थर्टीन कॉन्क्यूबाइंस थी, राइट, पार्टनर्स, वाइफ्स। उनमें से probably the most senior, the most loved, जिनकी बात सुनते थे sir David Ochterlony was Mubarak Begum, right. तो she quite clearly was an influential woman, right, कि तेरह बीवियों में से एक तो सबसे पहले नंबर आपका आता है। दूसरी चीज़ ये British रेजिडेंट होना उस टाइम पे दिल्ली में बड़ी बात थी, राइट। आप British रेजिडेंट की वाइफ हो तो you are a powerful woman.
अब क्या कहानी है इनकी? Initially she was a Brahmin girl from Pune, then she later converted to Islam and later married Sir David Ochterlony. और जो ऑक्टरलोनी की विल है उसमें she is referred to as Bibi Mehrutun Mubarak ul Nisa Begum और Begum Ochterlony, right? Popularly, colloquially, locally she was known as Generali Begum, right? Begum of the General. Before being Sir David Ochterlony's partner, she was a courtesan in the Mughal court, right? तो डेविड ऑक्टरलोनी जो थे, he was appointed the resident at Delhi in 1803 and loved Indo-Persian culture and uh, एक तरीके से मुबारक बेगम ने कहा कि पेशे खिदमत करो कुछ, तो सर डेविड ऑक्टरलोनी ने उनके लिए ये मस्जिद मुबारक, ये मुबारक बाग बना के दिया, a huge mansion where she lived to prove his love towards her, and then later she constructed this Masjid Mubarak Begum, right? अब डेविड ऑक्टरलोनी की जब डेथ हो गई, she then बेगम की बात कर रहे हैं, मुबारक बेगम की बात कर रहे हैं, she later married, remarried a person called Vilayat Ali. तो Vilayat Ali, he was a Mughal soldier, but during the reign of Bahadur Shah Zafar he became the captain of the royal troops. अब इंपॉर्टेंट पोजीशन मिल गई। अब होता क्या था, जितने भी रॉयल अपॉइंटीज होते थे मुगल दरबार में, उनको एक नजराना ऑफर करना होता था, एक कह लो सिक्योरिटी डिपॉजिट ऑफर करना होता था जब भी वो कोई भी पोस्ट, अ, लेते थे। अब ये तो एक आम सोल्जर थे, इनके पास था नहीं, but Mubarak Begum on the other hand had inherited a lot of money from her first husband, right, Sir David Ochterlony. अब वो इन्होंने विलायत अली को दिया कि आप ये पेश कीजिए। He presented that and was appointed the captain of the royal troops in Bahadur Shah Zafar reign. तो पॉइंट बीइंग कि women of influence as wife of Sir David Ochterlony, and then later remarriage के बाद भी sort of works her way to become influential again, right? Captain of the royal troops की बेगम होना कोई छोटी बात नहीं है। So a very smart, ambitious woman who constantly knows how to keep herself, uh, prominent, important and influential. जो इनकी हवेली थी मुबारक बाग, it remained a place of high Mughal culture, and Fahatullah Beg जो है, he set the last mushaira of Delhi there, right? तो पिछले जो ऑलमोस्ट डेढ़ एक सौ साल हैं, British ने वो टेक ओवर कर लिया था एंड उसको रिफर्बिश भी किया गया with the rust red colour, right? और क्या डिस्टिंग्विशिंग फीचर है इसका कि it is one only one of the mosques which has been created by an Indian begum of a British resident. काफी यूनिक ये फीचर है इसका, काफ़ी यूनिक एस्पेक्ट है इसके बारे में। She died in 1878, Mubarak Begum died in 1878 and the mosque was then taken over by the British government और उसको 1898 में पहली बारी रिस्टोर किया गया, राइट। अब आखिरी कुछ बातें। अब जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं, अ, मौलवी जफर हसन, उनके अकॉर्डिंग मुबारक बेगम ने ये मॉस्क 1822-23 में बनाया in the Hauz Qazi area of Old Delhi and named it after herself. अब सब ठीक था, प्रॉब्लम कहाँ पे शुरू हुई? प्रॉब्लम यहाँ पे शुरू हुई कि she got airs about herself कि मैं तो British रेजिडेंट की बेगम हूँ, मैं कुछ हूँ, and I want everyone to refer to me as Lady Ochterlony. अब ये तो British को उतनी बात पसंद नहीं आई कि नहीं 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 ऐसे नहीं, आप ठीक है आप बेगम हैं, तेरह और बेगम्स हैं, तेरह और कॉन्क्यूबाइंस हैं सर डेविड ऑक्टरलोनी की, how can you be Lady Ochterlony? Then she awarded herself the title Qudsia Begum. अब कुदसिया बेगम जो टाइटल है ये पहले एम्परर की मदर का होता था, तो मुगल्स को भी लगा कि भाई आप तो कर्टिजन थी मुगल्स, मुगल्स के ट-, मुगल्स, मुगल कोर्ट्स में, right, you are no one, you are an erstwhile dancer, right. अब आप British रेजिडेंट की बेगम हो गई हैं तो आप अपने आप को टाइटल कुदसिया बेगम, एम्परर की मदर का टाइटल दे रही हैं। तो the Mughals the were also very offended by this, right. तो दोनों ही तरफ इन्होंने अनॉय कर दिया फैक्शंस को, British को भी मुगल्स को भी। इवेंचुअली जो इन्होंने, आ, अपना मस्जिद बनाया था, Masjid Mubarak Begum बनाया था, it acquired the name Randi ka Masjid, right, और prostitutes mosque, and hence no respectable Mughal would be seen going into the mosque to pray. ये जो एपिथा है ये आज की डेट में भी एग्जिस्ट करता है। Still, uh, if you talk to someone who knows the history of Delhi, of Old Delhi particularly, would tell you that the mosque till today is known by this particular name, right? तो इसके बारे में भी बड़ी कुछ इंटरेस्टिंग स्टोरीज है, वो डिस्कस करते हैं। अ, आपको यहाँ पे एक एक्सप्लिसिट कंटेंट की वार्निंग दे दें, राइट? अ, वैसे तो we are assuming all of you are into preparation of all the competitive exams are adults, but some are over more sensitive than the others. So we must tell you that you may find some of the content going forward offensive.
It is your choice if you want to go further and watch the rest of the story. अब कहानी शुरू करते हैं। आज का जो चावड़ी बाजार है ये अर्स्टवाइल बाजार हुस्न था, मार्केट ऑफ ब्यूटी। अब कहानी ये थी कि शाहजहां ने ताजमहल तो बना दिया, बट उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी सबसे बड़ी लेगेसी ताजमहल होगी, राइट? क्योंकि Taj Mahal it was after all, uh, right कि अपनी वाइफ मुमताज़ के लिए बनाया, it was a resting place, right? ऐसी रेस्टिंग प्लेस पहले भी थी, हुमायूं टूम भी था, राइट? अब ही प्रिडिक्टेड कि हर एक रूलर की जो लेगेसी होती है वो एक ग्रेट सिटी होती है, राइट? दिल्ली की हम सेवन ग्रेट सिटीज पढ़ते हैं, उनमें आखिरी है शाहजहानाबाद, तो इसके पहले छह बन चुकी हैं। हर ग्रेट रूलर ने अपनी एक ग्रेट सिटी बनाई है। तो शाहजहां ने कहा कि मेरी भी जो लेगेसी होगी एक ग्रेट सिटी होगी। So he planned Shahjahanabad on professional lines and represented every occupation in the world. फिर उन्हें लगा कि सारी ऑक्यूपेशन तो मैंने यहाँ पे रिप्रेजेंट कर दी, बट एंटरटेनर्स के लिए कुछ नहीं रखा। और कोई भी सिटी ग्रेट कैसे हो सकती है विदाउट एंटरटेनमेंट? तो चावड़ी बाजार जिसको आज हम कहते हैं, उस, उस टाइम पे उन्होंने कहा कि ये जो पूरी लेन है इसका ग्राउंड फ्लोर तो आप रखिए दुकानों के लिए, जो कुछ भी बेचना चाहें बेच सकते हैं, एंड सबके फर्स्ट फ्लोर पे let's keep the entertainers, right? And it came to be called the Bazaar Husn और द मार्केट ऑफ ब्यूटी। ठीक है, अब ये हो गया। अब ये एंटरटेनर्स कौन थी, क्या हिस्ट्री है इनकी, क्या स्टोरी है इनकी? तो जब मुगल्स इंडिया आए, अपनी आर्मी को एंटरटेन्ड रखने के लिए, उनके स्पिरिट्स हाई रखने के लिए वो एंटरटेनर्स लेके आए, डांसर्स लेके आए, कॉल्ड डोमिनीज एंड लोलोनीज। अब ये डोमिनीज, ये लोलोनीज, हंसिनीज, हुरकिनीज, ये पर्शिया और सेंट्रल एशिया से डांसर्स आई थी। सबके अपने अपने डिस्टिंक्टिव स्टाइल्स ऑफ डांसिंग थे। इंडिया में उस टाइम पे जो डांसर्स थी वो देवदासीज थी, राइट? अब मुगल डांसर्स जो थी they got paid for their performances. Devdasis temples में डांस करती थी, right? But these Mughal dancers, they were never invited to perform in public places, unlike the Devdasis in India, right? क्यों? क्योंकि ये जो मुगल डांसर्स थी इनका dance was essentially an erotic dance. अब इंडिया आई, डोमिनीज लोलोनीज, इंडिया में देवदासीज थी, तो कुछ ना कुछ इंटरमिंगलिंग हुई, राइट? इंटरमिंगलिंग हुई तो डोमिनीज लोलोनीज दे मेट देवदासीज, और इन्होंने देखा कि आप तो, आपके जो हैंड मूवमेंट्स हैं, जो बॉडी मूवमेंट है, जो आई मूवमेंट है, ये तो काफ़ी, अ, कमाल है आपका जो अंदाज है। तो both of them learn from each other और एक फ्यूजन क्रिएट हुआ। फ्यूजन जो क्रिएट हुआ वो था कथक।
कथक फ्यूजन क्रिएट हुआ। अब बिफोर शाहजहाना, बिफोर शाहजहानाबाद बाजार हुस्न, इससे पहले जितने भी ये डांसर्स थे ये all across the country travel करते थे और परफॉर्म करते थे। पहली बार शाहजहानाबाद में एक परमानेंट प्लेस दी गई एंटरटेनर्स को टू परफॉर्म, राइट। ठीक है, अब जगह मिल गई, बट सबका अपना अपना स्किल सेट है, सबकी अपनी अपनी एबिलिटीज़ हैं, हर एक का स्किल सेट बराबर नहीं है, हर एक में उतना टैलेंट नहीं है, हर एक उतना हार्ड वर्क नहीं करता। तो ये डांसर्स में भी एक हायरार्की बन गई उस बाजार हुस्न में भी, राइट। क्या हायरार्की बनी वो देखते हैं। अब वो कैसी आपको अकोमोडेशन मिली होती थी बाजार हुस्न पे, उससे वो हायरार्की दिख जाती थी। तो एक एंड पे तो थी प्रोस्टिट्यूट्स, जिनको बेडनीज कहते थे उस टाइम पे, जिनके पास छोटे-छोटे कोठरीज थे, small cells, right, where they would, uh, provide their services to whoever was willing to go to them. ठीक है, हायरार्की चल रही है। अब सबसे नीचे हायरार्की पे ये बेडनीज हैं, देन इनके ऊपर डोमिनीज हैं। अब ये डोमिनीज क्या हैं, ये इनको कथक के बारे में पता है, कथक ये थोड़ा बहुत जानती हैं, तो जो मिडिल लेवल के ऑफिसर्स हैं, सोल्जर्स हैं, उनको थोड़ा ये एक्साइटमेंट ऑफर कर देती हैं by offering their services, but they are no experts at this form of dance called Kathak. ठीक है, तो ये नेक्स्ट अप दी हायरार्की हो गई। देन इसके ऊपर थे मास्टर्स ऑफ कथक, जो ये पूरी उस टाइम पे जो कथक था, जो ये सर्कमएम्बुलेशन थी, वो डैसिलिंग टर्न्स, मतलब ऐसे round and round and round, जो सर्कमएम्बुलेशन कहते हैं जिसको इंग्लिश में, उसको पर्शियन में तवफ कहते हैं, राइट। तो इसके जो मास-, तवफ के जो मास्टर्स थे, मास्टर्स ऑफ कथक, अब जो ये पूरा टेक्निक, ये स्किल सेट मास्टर कर लेते थे, उनको तवायफ कहा जाता था, who could master this dazzling turn aka tawaf। तो तवफ आपने मास्टर कर लिया तो आप तवायफ हो गए। आपके पास बड़े अपार्टमेंट्स होते थे called kothas, right. Colloquially common language में हमने ये सारे टर्म्स सुनी हुई हैं, लेकिन इनके पीछे की कहानियां नहीं हम जानते हैं, तो आज वो कहानियों की बात कर रहे हैं, राइट। तो इनके पास ये big kothas, big apartments called kothas होते थे इन तवायफ्स के पास। और शहर के जितने भी एलीट्स होते थे, नवाब्स या अफिक्शनाडोज ऑफ हाई आर्ट, वो इन तवायफ्स के पास इकट्ठा होते थे इनकी परफॉर्मेंस देखने के लिए, उसको सॉर्ट ऑफ उसको अडोर करने के लिए, उसको पे, उसको पेटर्नेज ऑफर करते थे। और ये जो तवायफ्स थी, अब ऐसे नहीं इनको वो आ गई है ना पूरी इतनी स्किल, अ, कथक में mastery, they used to spend hours in practice and grooming themselves to perform in front of the elite audiences that would appear at the in the evenings. ठीक है, अब इन्होंने ये मास्टर कर लिया, सबसे ऊपर पिरामिड के तवायफ्स। अब इनके भी ऊपर कोई है, इनके ऊपर हैं जिनको उस टाइम पे रंडीज कहा जाता था। अब who were these? These were cities divas. आज तो कितना डेरोगेटरी वर्ड है ये, लेकिन उस टाइम पे back in the nineteen century these were the cities divas. They were skilled in dance, they were skilled in singing, they were skilled in poetry, and they were skilled in conversation, right? So these were the highest, these were at the top of the hierarchy. शहर के who's who lined up to seek their company. Young nawabs को इनके पास भेजा जाता था कि बातचीत कैसे करनी है, आप इनसे सीख के आइए। एंड क्योंकि इतने पावरफुल लोग इनके पास आते थे और इनको, इनको जीतने की कोशिश करते थे कि आप मेरे को एक्सेप्ट कीजिए, and these were the ones who chose कि मैंने किसके साथ रहना है, किसके साथ नहीं रहना है। They chose and refused their admirers alike. तो क्योंकि इतने पावरफुल लोग इनके साथ रहते थे तो they knew the city's secrets, and because they knew the city secrets, other rich people visited them to keep themselves abreast of what was happening in the city. और इनके पास बड़े अपार्टमेंट्स नहीं थे, इनके पास बड़ी कोठीज थी, इनके पास मल्टी स्टोरीड होम्स थे विद कोर्टयार्ड्स, जो इनका स्टेचर जो उस टाइम पे समाज में था वो बताते थे। Rather than being looked down upon, they were flaunted by men who had long-term relationships with them, right? It was an honor that one of these has accepted me to be her partner. तो बड़ी बात थी ये, प्राइड वाली बात थी ये, गर्व वाली बात थी उस टाइम पे, अनलाइक टुडे, राइट? अब British आए इंडिया में, British ईस्ट इंडिया कंपनी आई, तो सबको जो ऑफिसर्स थे British ईस्ट इंडिया कंपनी के, उनको बोल दिया गया कि आप नेटिव्स से भी शादियां कीजिए ताकि हम अपना बेस बना सकें इस देश में। अब जितनी भी रिस्पेक्टेड इंडियन फैमिलीज हैं वो तो अपनी बेटी देंगे नहीं, वो तो अपनी लड़की देंगे नहीं, तो इनके पास इकलौता ही रिकोर्स बचा था टू मैरी दीज वुमेन। तो सबसे पहले जो British, फर्स्ट British रेजिडेंट थे sir David Ochterlony, he married Mubarak Begum and built a mosque in her honor. The first time a Nautch girl, not a royalty, had commissioned a mosque for herself, and so this name came to be associated with the mosque. Right? Up.
हुआ क्या, 1857 की म्यूटिनी हो गई। बड़ी इंटरेस्टिंग ट्विस्ट आ रहा है स्टोरी में। 1857 की म्यूटिनी हो गई तो British ने एनालाइज किया कि क्यों ये हुआ, क्यों हमारे अगेंस्ट ऐसा बड़ा रिबेलियन हुआ। तो रीजन ये आया कि जो ऑफिसर्स हैं वो अपनी क्रिश्चियन वैल्यूज भूल गए हैं और मौज मस्ती में इंडल्ज कर रहे हैं, राइट। तो एंटी नॉच कैंपेन शुरू कर दिया गया कि ये जो मज़े लूट रहे हो आप रोज़ फर्स्ट फ्लोर पे जा जा के नाच देख देख के, ये गलत है, आप अपनी ड्यूटी भूल रहे हो, आप अपनी क्रिश्चियन वैल्यूज भूल रहे हो। तो एंटी नॉच कैंपेन शुरू कर दिया गया मिशनरीज द्वारा। माना यह जाता है कि असली रीजन कुछ और था। असली रीजन ये था कि ये जो तवायफ्स और ये जो थी, they belonged to the highest tax bracket and lived in huge homes, and British wanted to usurp that property. कितने कनिंग हैं, कुछ भी रीजन दे देते हैं, अल्टीमेटली इनका जो आ, मकसद होता है उसके पीछे कुछ और ही होता है। तो British ने क्या कहा कि ठीक है, कुछ ना कुछ करना है, इनकी प्रॉपर्टीज हमने जब्त करनी है, तो क्या करें, इनको कहीं और भेज देते हैं। तो British formed red light districts, right, कि ये एक जगह है, आप जो अपनी सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं वो आप इसी जगह पे ऑफर कर सकते हैं, कहीं और ऑफर नहीं कर सकते। तो most of these most of these women were forced to move. Even the ones who were talented, who did not really engage in selling themselves and merely were dancers, were forced to move. और ये जो रेड लाइट डिस्ट्रिक्ट बन गए, दे वर सॉर्ट ऑफ एक तरीके से कि not part of the mainstream area of the society. अब पहले तो आप शाहजहानाबाद में रह रहे हैं तो आप सिटी के मेन इलाके में रह रहे हैं, बिल्कुल पॉश इलाके में रह रहे हैं। अब आपको सिटी के बाहर कहीं भेज दिया गया है, तो ऑस्ट्रासाइजेशन एक तरीके से हो गई है। Now they were shamed rather than flaunted, right? And this word, which in Hindi or Urdu earlier meant a woman, wife or a widow, as per the terminology, it now became synonymous as an abuse. It now became a derogatory word. और ये जो नॉच गर्ल्स थी, जो कुछ बच गई थी, they now performed for smaller rajas rather than the city's elite. तो यहाँ पे इनकी डेस्टिनीज में एक टर्न आ गया। अब सिचुएशन कब सुधरी? सिचुएशन सुधरी ट्वेंटियथ सेंचुरी में। ट्वेंटियथ सेंचुरी में रेडियो इमर्ज्ड। अब रेडियो इमर्ज्ड तो British जो वॉर अनाउंसमेंट्स करते थे रेडियो पे, उसके बीच में जो चाहते थे कि जो गैप आ रहा है वो गैप भरा जाए। तो गैप भरा जाए, कैसे भरा जाए? Let's find women who can sing. अब गाना गाने वाली चाहिए। अगेन अभी क्लोज सोसाइटी है इंडियन, ट्रेडिशनल फैमिलीज में से कोई भी बेटी नहीं जाएगी, कोई भी लड़की नहीं जाएगी रेडियो पे ऐसे गाने के लिए।
तो इन्होंने तवायफ को कांटेक्ट किया और उनको बोला कि आप गाइए। अब इसके पहले जो शहर के अमीर लोग होते थे सिर्फ उन्होंने ही इनको गाते हुए सुना था, परफॉर्म करते हुए सुना था। अब रेडियो के ज़रिए मासेस भी इनको सुनने लगे, तो मासेस इनको सुनने लगे तो मासेस ने कहा वाह ये तो कमाल का टैलेंट है। तो people were enamoured particularly by Calcutta's Gauhar Jaan. अब उनकी आवाज़ सुनी तो लोगों को बहुत पसंद आई। Eventually she went on to record songs in many Indian languages and became India's gramophone queen. ठीक है, अब इतनी पॉपुलर हो गई तो इनको ऑफर्स आने लगे, नाटक मंडली से ऑफर आने लगे, मूवी मेकर से ऑफर आने लगे कि पिक्चर बननी शुरू हो गई है, अभी अभी वो टेक्नोलॉजी आई है पिक्चर बनने की, तो आप आके रोल कीजिए, राइट। अब इसके पहले जो भी थोड़ा बहुत रोल होता था लड़की का वो मेन करते थे, cross dressing as women to play women's roles, right, हमें ये पता है। Then gradually by forties and fifties बहुत सारी uh, women who came from this Tawaif tradition, they started to do roles in Bollywood, mainstream roles in Bollywood, right? Including the most famous, famous ones. Saira Banu, हमने इनका नाम सुना है, hugely popular Indian actress of earlier times. इनकी जो मदर थी Nasiman Banu, she had a kotha in Delhi. Then Nargis की जो मदर थी Jaddan Bai, she descended from this tradition as well. And कहा यह जाता है कि even though there's no uh, hard evidence to support this, but even Madhubala belonged to this tradition of Delhi, right? तो ये पूरी हिस्ट्री है, some stories of how this word came to be used as a derogatory word, how this word was used earlier in those times, and जो Masjid Mubarak Mubarak Begum है उसके साथ भी ये शब्द आज भी जुड़ा हुआ है, राइट। तो कैसे लैंग्वेज डेवलप कर देती है स्टोरीज को एक टाइम से दूसरे टाइम तक, कितना डिफरेंटली, राइट। किसी टाइम पे they were respected, they were sought after, they were the most sought after probably, and आज 200 साल बाद it's a word which we are ashamed to even use in public, right? तो these are some of the stories. ठीक है, हम बहुत एकेडमिकली इंक्लाइंड रहते हैं, बहुत एकेडमिकली इंक्लाइंड बातें पढ़ते हैं, सुनते हैं। आज थोड़ा सा एक, एक ब्रेक था उससे, something part of popular history, something not part of popular history but maybe something that we should ideally be aware of, right. तो आज के इस बिग uh, न्यूज़ में इतना ही। आपको बता दें कि हमारा जो पीसीएम का जो बैच टू है, जो सेकंड बैच है, वो शुरू हो गया है, राइट। uh, सारे courses GS, optional sociology as well as political science as well as well as essay, सबके सब शुरू हो गए हैं। थर्टीन्थ जुलाई को ये कोर्स शुरू हुआ था, तो अभी तो एक हफ्ता ही हुआ है। आप अभी भी एनरोल कर सकते हैं, आपने कुछ ज़्यादा मिस नहीं किया होगा, राइट। ट्वेंटी सेवेंथ सितंबर से हम प्रीलिम की जो टेस्ट सीरीज़ है इस बैच में वो शुरू कर देंगे। सेवनटीन्थ नवंबर से इस बैच में मेंस आंसर राइटिंग भी शुरू कर देंगे। और आपको बता दें, कोई भी आ, हमारे अलावा अपने पीसीएम, अपने जीएस बैच में मेंस आंसर राइटिंग ऑफर नहीं करता, राइट। देन क्रैश कोर्स भी जो होगा, जो अगले साल आएगा, वो ट्वेंटी सेकेंड फरवरी 2021 से शुरू होगा एंड वो भी इस जीएस बैच का पार्ट होगा। Again, nobody offers you crash course as part of their GS batch at the cost that we offer, right? It's an extremely detailed, comprehensive course at the most competitive price in the market. और हमें लगता है कि अगर आप रिलीजियसली हमारा कोर्स फॉलो कर लेते हैं और अपना एफर्ट भी साथ साथ देते हैं जितना एफर्ट हम दे रहे हैं, तो आपका पहले ही अटेम्प्ट में सक्सेस दूर नहीं है, राइट। आपके मेहनत के ऊपर है, आपके एफर्ट के ऊपर है, हमारी तरफ से कोई कमी नहीं रहेगी। ये था आज का बिग न्यूज़। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीक सेम सीरीज़ के साथ। तब तक के लिए thank you and keep watching.